दोस्तो Realme ना अपना लेटेस्ट फोन लाँच कर दिया Realme 12 Pro जिसका बॉक्स ये रखा हुआ मेरे पास तो इसकी उन्बॉक्सिंग करके देखेंगे इसके अंदर आपको कैसे फीचर्स मिलते हैं और Realme की सबसे बढ़िया सीरीज जो है दोस्तो उसमें 12 सीरीज में अब लाँच हो चुका है दोस्तो 12 Pro और जो है 11 सीरीज के बाद आप 12 सीरीज आ चुकी है जिसमें अंदर की तरफ आपको इसके जो कुछ यूजर मैं मिलते हैं और एक मिल जाता है है रकाओर है और इसके बाद मिल जाता है वून एक रैपर के अंदर डिटेल लुक हम अभी देखेंगे टाइप C केबल दी गई है जिसकी क्वैलिटी जो है दोस्तो काफी बढ़ी है तो लेंद और क्वैलिटी केबल की काफी बढ़ी है आपको मिल जाती है और लास्ट में दोस्तो रखवा मिलता है ये वाइट कलर में 67 वाट का चार्जर तो चार्जर आपको फास्ट मिल जाता है सुपर वूक, सरसाट वॉट का चार्जर बॉक्स में मिलता है जिसकी स्पीड आपको काफी बढ़िया मिल जाती है तो बॉक्स के जो कंटेंट से दोस्तो आपको Realme 12 Pro के साथ काफी बढ़िया मिल जाते है क्योंकि चार्जर भी बढ़िया है, कवर भी दिया गया है जो इसके कैमरे का मोड्यूल है, क्या ही कमाल का आपको मिल जाता है कम्पलीट दिजैन दोस्तों, मैं आपको दिखाते ही इसके अंदर आपको जो डिजैन मिलता है, ल Helsे वाच वाला मिलता है कुछ इस तरीके से और आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको क्या ही effect देखने को मिलता है और camera इस तरीकी के design में दिया गए है camera के नीचे आपको कुछ इस तरीकी से strip type के देखने को मिलती है golden color में बाकी ये beige color में मेरे पास और इसके अंदर आपको vegan leather finish में design दिया गए है तो design की quality है वो भी काफी जादा बढ़िया है तो दोस्तो design की quality भी काफी अच्छी है और look wise तो क्या ही कमाल का है camera के पास से आपको ये circle type का मिलता है इसमें आपको side में एकदम luxury watch वाला dial type का देखने को मिलता है realme 12 pro में मतलब इसका price तो ठीक ठाकी है 27,000 लेकिन उसे साबसे देखा जाए तो design काफी जादा premium ही है ऐसा normal type का आपको नहीं मिलता पहले से बहुत ही जादा improved है तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आपको design मिल जाता है जो की quality में और look wise दोनों में बढ़िया है चलिए इसको on करते हैं आपको दिखाते हैं इसके अंदर आपको display की quality, brightness, colors कैसे मिलते हैं, size कैसा है तो display का size तो इसके अंदर आपको दिया गया है दोस्तो 6.7 इंचिस के आसपास साड़े 6 हैं से और बड़ी ही display इसके अंदर आपको मिल जाती है तो display जो इसके अंदर आपको emolid दी गई है, इस चीज़ काफी बढ़िया है refresh rate कितना है और दोस्तो experience जो इसके display का कैसा है, colors कैसा आपको मिलते हैं तो जल्दी से में इसको setup करके आपको दिखा देता हूँ, इसके अंदर आपको display की brightness कैसे मिलती है तो दोस्तो इसके अंदर आपको user interface इस तरीके से दिया गए है और use करने में जो इसके experience काफी जादा smooth आपको मिलता है तो experience काफी जादा बढ़िया है इसका क्योंकि इसके अंदर आपको display में जो refresh rate मिलता है वो भी काफी जादा बढ़िया है इसमें दोस्तों आपको जो refresh rate मिलता है चली चलता है settings में आपको दिखातों सबसे पहले इसमें आपको maximum refresh rate कितना देखने को मिलता है तो इसके अंदर आपको दोस्तों डिस्प्ले में दिया गया है 120 Hz के refresh rate तो smoothness जो इसके अंदर आपको काफी जादा बढ़िया मिल जाती है दोस्तों क्योंके refresh rate जो काफी जादा है इसी के साथ दोस्तों experience जो इसको use करने का वो भी काफी जादा बढ़िया है user interface भी अच्छा दिया गए है बाकि आपको realme का UI कैसा लगता है कैसे नहीं आप comment करके बताईएगा इसके अंदर आपको बिल्कुली latest UI दिया गए है realme का बाकि दोस्तों डिस्पले की जो quality है मैं आपको करीब से दिखाता हूँ बिल्कुल full brightness करके तो design punch hole कैमेरे वाला है और इसके अंदर आपको flat display नहीं मिलती डिस्पले की जो quality है size है design है हर चीज बहुत ही जादा premium इसके अंदर आपको मिल जाती है डिस्पले की brightness भी बहुत अच्छी है दोस्तों और colors वोगरा भी काफी बढ़िये दिये गए हैं इसके साथ दोस्तों in display finger paint scanner इसमें आपको मिलता है डिस्पले के अंदर ही finger paint scanner दिया गया है side उसाप इसकी curvedness देखेंगे दोस्तों कुछ इस तरी किसा आपको मिल जाती है जो कि आपको काफी बढ़िये दी गई है तो experience तो क्या ही premium इसके use करने का तो वो चीज़ आपको अलगी feel हो जाती है तो वो चीज़ काफी जादा बढ़िये लगी मुझे इसकी और दोस्तो quality सबसे important है जो चीज़ इसमें आपको काफी बढ़िये दी गई है बढ़िये refresh rate के साथ इसे के साथ दोस्तों left side साब देहेंगे इसके design को तो यहाँ पर आपको golden shade में जो है कुछ इस तरह के से frame दिया गया है जो की बहुत ही जादा चमकता है और इसके design को जो है बहुत ही premium बनाता है नीची की तरफ headphone jack आपको नहीं मिलता यह मुझे इसके अंदर थोड़ी सी चीज़ डाउन लगी SIM के tray मिल जाती है दो SIM card लगा सकते है memory card लगाने का option नहीं है right side पर volume के buttons और power का button है fingerprint scanner तो display में यह उपर से देहींगे तो stereo speakers भी इसमां आपको दिये गए हैं और noise cancellation mic भी मिल जाता है तो सिर्फ 1000 कई फरक है 27000 में मुझे यह variant बढ़िया लगा 8256 बाकि दोस्तों इसके अंदर आपको जो फ्री स्टोरेज कुछ इस तरह की से 30 GB पहले से यूज़ और ही कम मतलब थोड़ी सी और कमी है मैंने कुछ application से इसके अंदर install कर ली बाकि दोस्तों आपको storage को लेकर दिक्कत नहीं होगी काफी बढ़िया storage इसके अंदर आपको दी गई है 8GB RAM 8GB और बढ़ा सकते हैं 16GB RAM इसके अंदर हो जाएगी और दोस्तों आपको Android का बिल्कुली latest version Android 14 मिलता यह चीज़ इसमें बहुत ही कमाल की है बिल्कुली latest version आपको दिया गया है तो कुछ इस तरही से इसके अंदर आप रोके टोड़ा सकते हैं और दोस्तों इसको restart करते ह देखते हैं performance वगरे को लेकर यह आपको phone कैसा मिलता है चले देखते हैं इसको normal इसके अंदर जो इसमें आपको कैसी speed देखने को मिलती है कि हैंग टाइप का होता यह फिर नहीं बाकि दोस्तों के अंदर आपको बिल्कुली latest processor दिया गया है Snapdragon 6 Gen 1 अगर आप एक heavy user performance आपको ब देखने को मिल जाती है restart test में दोस्तों देख लेते हैं इसके अंदर आपको कितना time देखने को मिलता है बाकि दोस्तों इसके अंदर आपको प्राइस के सबसे features दिये गए हैं काफी बढ़िया मिल जाते हैं सबसे main चीज जो इसका design है वो बहुत जादा premium है दूसरे इसके display क quality जो है वो भी काफी बड़ी आपको मिलती है और restart test में कुछ इस तरीके से इसने इतना time लिया जो की normal type का काफी fast कर रहा है चली कुछ applications भी जो है मैं इसके अंदर open करके आपको दिखा देता हूं तो यह phone आपको काफी बड़ा ही मिलता है तो दोस्तों experience आपको काफी बड़ 50 MP अब number से फर्क नहीं पड़ता है लेकिन जो इसके अंदर आपको quality मिलती है न दोस्तों वह आपको क्या ही कमाल की मिल जाती है colors वगरा photos के बहुत ही बढ़ी आ रहा है और दोस्तों display की quality बढ़िया होने को जैसे जो details है दोस्तों वह भी आपको और जादा बढ़िया colors में देखने को मिल जाती है तो display की quality, camera की quality काफी बढ़िया लगी मुझे और दोस्तों edge detection, background blur वगरा portrait mode के अंदर काफी बढ़िया से काम करता है तो वह चीज़ भी आपको अच्छी मिल जाती है तो यह सारे खुबिया कमी आपको मिलती है realme 12 pro में 27000 में rate के साब से देखा जाए दोस्तों इसके दर आपको जो features मिलते हैं काफी बढ़िया मिल जाते हैं अगर आपको जिससे display बढ़िया चाहिए तो काफी बढ़िया है दोस्तों design भी बहुत अच्छा मिल जाता है battery भी अच्छी दी गई है charger भी सही मिल जाता है performance अच्छी मिल जाएगी 5G phone है 256 भी storage आपक जे काफी पसंद आया आप बताइएगा फिर भी comment करके आपको realme का यह latest 12 pro कैसा लगा कैसे नहीं comment करके जरूर बताइएगा वीडियो दूस्तों और आपको अच्छे लिए तो इसको एक like करके जरूर जाएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कर द हुी अजब करके दोड़ा है अटाइगा खिको दोस्तों के माघएगा बताइगा अ म्याँकर ही समयर ही वी बताइगा बतावад मैंने वीडियो को जही ही है ु Polit